हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Big bash league के नेक्स्ट मुकाबले की, जो कि खेला जाएगा ब्रिस्बेन हीट और मेलबोर्न स्टार्स के बीच में। तो क्या है प्लेयर बैटल दोनों ही टीमों के, वो हम डिटेल में देखेंगे। प्लेयर्स के स्टैट, टीमों के स्टैट पर नज़र डालेंगे और अंत में विजन 11 और Dream11 की टीम बनाएंगे। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ऑप्शंस आपके लिए इस मैच में क्या बेस्ट होंगी विद लॉजिक्स आपको बताएंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आप वीडियो कोई पार्ट मिस ना करें और आप बढ़िया से बढ़िया टीम स्मॉल लीग की भी और ग्रैंड लीग की फॉर्म कर सकें। बट सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर आपने हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं करा तो सबसे पहले टेलीग्राम पे हमें ज्वाइन कर लीजिए। ये हमारा टेलीग्राम चैनल नेम है, जिसको आपको ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है उस लिंक पे क्लिक करना है, या फिर कमेंट सेक्शन में भी मैंने सबसे ऊपर लिंक पिन कर रखा है। आप कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर वाला जो मेरा कमेंट है उस पर जाइए, लिंक पे क्लिक कीजिए और इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। यही हमारा ऑथेंटिक चैनल है और इसी को हम ऑपरेट करते हैं। सारी अपडेट आपको यहीं पर मिलेंगी। बेस्ट से बेस्ट टीमों के लिए टेलीग्राम से जुड़े रहिए। सो गाइस, जल्दी से आ जाते हैं मैच पे। तो स्टार्स वर्सेस ब्रिस्बेन हीट का यह है 51st मुकाबला Big bash league का, जो कि खेला जाएगा MCG यानी मेलबोर्न क्रिकेट ग्राउंड मेलबोर्न में। 16 जनवरी को ये मैच खेला जाएगा 1:45 PM Indian time के हिसाब से। पिच रिपोर्ट की बात करें तो यहाँ पे मैं आपको आखिरी 5 मुकाबले ही दिखा दे रहा हूँ, जिससे आपको ज़्यादा बेटर आइडिया मिलेगा। तो ये है वो लास्ट 5 मुकाबले जो इस वेन्यू पे खेले गए 2022 में। देखिए यहाँ पे अभी तक 3 मैचेस हो गए हैं जनवरी में, जिसमें आप देख सकते हैं आखिरी मैच 139 140 रहा, 139 140, 126 129। यानी इस साल अगर आप देखें तो परफॉर्मेंस जो है टीमों की इस वेन्यू पे थोड़ी सी बैलेंस्ड रही है, यानी 140 150 का मार्क मैक्सिमम, उससे ज़्यादा हुआ नहीं। आप देख सकते हैं 150 भी टच नहीं हो पाया है। साथ ही साथ आप ये चीज़ भी नोटिस कर सकते हैं कि आखिरी 3 मैचेस में चेज़ हुआ है, यानी कि चेजिंग के लिए ग्राउंड काफ़ी हेल्पफुल हो रहा है और टीमें जो हैं वो यहाँ पे आप देखिए 5 विकेटें, 9 विकेटें और 5 विकेटों से जीत रही हैं। तो इस ग्राउंड पे स्कोरिंग कम है और चेजिंग अच्छी हो रही है पिछले 3 मैचेस से। उसके पहले देखें तो दिसंबर में भी यहाँ पे 2 मैचेस हुए हैं, वो थोड़े से हाई स्कोरिंग मैचेस हुए थे और उसमें भी देखिए एक मैच में चेस करते हुए टीम जीती है और एक मैच में बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम जीती है। यानी कि पिछले 5 मुकाबलों में 4 मैचेस में वो टीमें जीती हैं जिन्होंने चेजिंग करना प्रेफर किया है। तो चेजिंग यहाँ पे बेटर होती है, इस चीज़ से आप ये समझ गए होंगे। और स्कोरिंग थोड़ी सी पहले के मुकाबले ये साल में थोड़ी सी कम हो गई है। यहाँ पे हम थोड़ा सा और डिटेल में इस चीज़ को देख लेते हैं। टॉप प्लेयर्स हैं दोनों टीमों से जो पिछले 2 साल में यहाँ पे परफॉर्म कर चुके हैं। कौन से वो प्लेयर हैं? सबसे पहले क्रिस लिन, एक ही मैच खेले, 34 रन प्रति मैच इनका बनता है। ज़्यादा मैचेस खेले होते तो अच्छे से आपको डेटा समझ में आता, बट सिर्फ एक मैच खेले तो 34 रन पर मैच जो है ये एक ही मैच का डेटा है, तो ये आपके लिए उतना इन्फॉर्मेटिव नहीं रहेगा। हिल्टन कार्टराइट का देखिए, 9 मैच में 31 रन पर मैच यहाँ इस वेन्यू पे बनाया है। निक लर्किन ने 30 रन प्रति मैच बनाया है। मैक्सवेल ने 26 रन प्रति मैच, मार्नस लबुशैग्ने ने 24 रन प्रति मैच और सैम हेजेट ने 18 रन प्रति मैच इस वेन्यू पे बनाया है।
इस वेन्यू पे अगर आप बॉलर्स देखें तो स्वेप्सन ने एक मैच खेला था जिसमें 3 विकेटें निकाली थी। आपको बता दूं इस मैच में स्वेप्सन खेलेंगे क्योंकि मुजीब अनअवेलेबल है, वो जा चुके हैं बिग बैश लीग से, सो उनकी रिप्लेसमेंट मेरे हिसाब से स्वेप्सन से बेटर कोई नहीं हो सकती। अगर हम बात करें मुजीब की तो वो यहाँ पे 2 विकेट निकाल चुके हैं और स्वेप्सन 3 निकाल चुके हैं, तो मेरे हिसाब से टीम के लिए बेटर ये कि स्वेप्सन खेलेगा। एडम जंपा की बात करें 10 मैच खेल चुके, 1.9 विकेट्स पर मैच यहाँ पे निकालते हैं और नेथन कुल्टर नाइल 8 मैच में 1 विकेट्स पर मैच यहाँ पे निकालते हैं। टोटल मैचेस की अगर हम बात करें तो देखिए इंटरनेशनल लेवल पे यहाँ पे 12 मैच हुए हैं जिसमें 140 का एवरेज बनता है। और अगर डोमेस्टिक देखें जो कि हम प्रेफर करते हैं क्योंकि डोमेस्टिक मैचेस हो रहे हैं तो डोमेस्टिक देखना ज़्यादा बेटर होता है, 55 मैच खेले गए, 23 उस टीम ने जीते हैं जिसने यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट करी है और 31 उस टीम ने जीते हैं जिन्होंने यहाँ पे बैटिंग सेकंड करी है। और रिसेंट टाइम में भी हमने देखा आखिरी 5 मैचेस में 4 मैचेस उस टीम ने जीते हैं जिन्होंने बैटिंग सेकंड करी है, यानी कि चेजिंग करी है। इसके अलावा एवरेज स्कोरिंग 157 के आसपास बन रही है पिछले 3 मैच में, हालांकि 150 भी नहीं बना है। हाईएस्ट स्कोर मेलबोर्न स्टार्स का 219 रजिस्टर्ड है यहाँ पे और लोएस्ट स्कोर एडिलेड स्ट्राइकर्स का 68 रजिस्टर्ड है। स्कोरिंग पैटर्न देखेंगे तो most of the time scoring 150 के बिलो जाती है, ये चीज़ आप यहाँ से नोटिस कर सकते हैं जो हमने पिछले 3 मैचेस में भी देखी है। आखिरी मैचेस देखे इस वेन्यू पे तो मैं आपको बता ही चुका हूँ कि ये 5 मैचेस हैं जिसमें से आपने देखा 3 मैचेस में स्कोरिंग कम है और 5 में से 4 मैच में चेजिंग हुई है, ये चीज़ आपने यहाँ पे नोटिस करी। अब नीचे चलते हैं और बात करते हैं पॉइंट्स टेबल की। सो गाइस आप देख सकते हैं पॉइंट्स टेबल में 12 मैचेस खेल चुकी स्टार्स की टीम और 5 जीते हैं छठे नंबर पे, और ब्रिस्बेन हीट 11 मैचेस में से 3 मैचेस जीत चुकी है 7वें नंबर पे। थोड़ी सी जो मेलबोर्न स्टार्स की टीम है वो स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है, इनका स्क्वाड जो है वो काफ़ी इंप्रूव्ड है और इसके अलावा स्क्वाड में अभी कुछ और प्लेयर्स हैं जो अभी तक खेले नहीं, जो काफ़ी बढ़िया प्लेयर खेल गए तो फिर टीम और भी वन साइडेड विन कर सकती है। हेड टू हेड में देखिए ब्रिस्बेन हीट ने 9 मैचेस जीते हैं और स्टार्स ने 6 जीते हैं। अब ब्रिस्बेन हीट ने देखिए बैटिंग फर्स्ट करते हुए 6 मैचेस जीते, स्टार्स ने 4 जीते हैं और चेजिंग करते हुए हीट ने 3 जीते, स्टार्स ने 2 जीते। ओवरऑल रिकॉर्ड हीट का ज़्यादा बेटर है, बट इस साल की हीट जो है वो काफ़ी ज़्यादा लो दिख रही है। ऑल टीम अगर आप देखें तो बैटिंग ऑर्डर जो उनका है और जो प्लेयर्स हैं उनका फॉर्म बहुत ज़्यादा गड़बड़ समझ में आ रहा है। आखिरी 5 हेड टू हेड मुकाबलों में 3 मैच जो है स्टार्स की टीम जीती है, 2 मैच जो है ब्रिस्बेन हीट की टीम जीती है। अब आखिरी 5 मैचेस भी देख लेते हैं। इस साल 2 मैचेस हुए इनके बीच में, ये एक आप देख रहे हैं 27 दिसंबर का जो अभी रिसेंट मैच है और एक 7 जनवरी का है जिसको 1 साल हो गया है। तो रिसेंट मैच में स्टार्स ने 20 रन से जीत हासिल करी थी फर्स्ट बैटिंग करके ब्रिस्बेन हीट से। आप देखिए दोनों टीमों ने काफ़ी बढ़िया स्कोरिंग करी थी और फर्स्ट बैटिंग करते हुए स्टार्स जो है इस मैच को जीत गई थी। और पिछले साल एक साल पहले जब इनके बीच में मैच हुआ था उस मैच को हीट जीत गई थी, बट वो चेस करते हुए जीती थी। ठीक है, तो ये चीज़ें आप थोड़ा सा देख लीजिएगा जब भी आपको यहाँ पे शो हो कि हीट वॉन बाय 5 विकेट। जब भी देखिए नॉर्मल तरीका क्या है, चेजिंग से जीते हैं या फिर बैटिंग फर्स्ट से जीते हैं वो पता करने का। अगर रन से जीते इसका मतलब है बैटिंग फर्स्ट करी थी, अगर विकेट से जीते इसका मतलब है बैटिंग सेकंड करके जीते हैं। ठीक है, बस इतना सा ध्यान रखेंगे तो आपको हमेशा क्लियर रहेगा, बहुत जल्दी स्टैट्स को आप रीड करना सीख जाएंगे। देखिए स्टार्स वॉन बाय 20 रन, यानी कि इन्होंने फर्स्ट बैटिंग की होगी तभी ये रन से जीते हैं। ठीक है, BR, ठीक है, फर्स्ट बैटिंग रन 1 BR, ठीक है। और यहाँ पे अगर सेकंड बैटिंग करके जीते हैं तो ये हो जाएगा 2B, यहाँ पे 2BW, ठीक है। इस टाइप से आप थोड़ा सा बना लीजिएगा तो आपके लिए बेटर रहेगा, क्योंकि आप बार बार ये स्कोर कार्ड देखेंगे तो उतना समझ नहीं पाएंगे। ये लास्ट की बस लाइन देख लेंगे ना तो बहुत कुछ समझ जाएंगे, खुद से बनाइए बेटर रहेगा, ठीक है। इसके बाद हम चलते हैं रिसेंट फॉर्म देखते हैं। स्टार्स की टीम ने आखिरी 5 मैचेस में दो बार जीत हासिल करी है और ब्रिस्बेन हीट ने आखिरी 5 मैच में सिर्फ एक बार जीत हासिल करी है। अब बात करते हैं स्टार्स की टीम के क्या स्कोर्स रहे हैं रिसेंट टाइम में। तो स्टार्स की टीम ने जो मैचेस खेले इन टीमों के खिलाफ मैचेस खेले हैं, मैक्सिमम मैचेस इनके स्ट्राइकर्स के खिलाफ रहे। ये परफॉर्मेंसेज आप इनके देख सकते हैं। बैटिंग सेकंड करी है 4 मैचेस में लास्ट और 2 बार जीते हैं। इसके अलावा ब्रिस्बेन हीट का क्या चल रहा है, ब्रिस्बेन हीट ने इन टीमों के खिलाफ परफॉर्मेंस किया है, मैक्सिमम मैचेस इनके होबर्ट हरिकेन के खिलाफ हुए और परफॉर्मेंस थोड़ा सा इनका लो रहा है, एक मैच जीते बैटिंग फर्स्ट करते हुए। इसके बाद प्लेयर बैटल देखते हैं जो कि सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट होता है किसी भी वीडियो का और इस वीडियो का भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देख लेते हैं भैया स्टोइनिस वर्सेस स्वेप्सन, आप देख सकते हैं 28 बॉलों में 37 रन बनाए स्टोइनिस ने, एक बार विकेट दिए। इस बार स्टोइनिस काफ़ी ज़्यादा आउट ऑफ फॉर्म दिख रहे हैं और बहुत जल्दी आउट हो जा रहे हैं, वरना ये Big bash league के सबसे बढ़िया प्लेयर माने जाते हैं बैटिंग सेक्शन से। इसके अलावा आप देख सकते हैं स्टोइनिस वर्सेस विल्डरमथ 23 बॉल में 31 रन 0 विकेटें। स्वेप्सन वर्सेस मैक्सवेल 23 बॉल में 26 run 1 wicket. Neser versus Stoinis, Neser भी इस मैच में खेलेंगे, मतलब स्क्वाड में शामिल है, खेल सकते हैं, तो 23 बॉल में 29 रन 1 विकेट है। स्टोइनिस वर्सेस एम रहमान है, रहमान नहीं खेलेंगे तो ये आपकी स्टैट काम का नहीं है। ये स्टैट बहुत काम का है स्टिकेट वर्सेस कार्टराइट, क्योंकि 17 बॉलों में 32 रन जरूर बनाए कार्टराइट ने स्टिकेट की बॉलों पे, बट 2 बार अपना विकेट भी दिया है, यानी प्रति 8 या 9 बॉल में स्टिकेट जो है कार्टराइट का विकेट ले जाते हैं। रहमान की फिर अगेन 2 स्टैट आ गए, ये काम के नहीं है, नहीं खेलेंगे क्योंकि वो यहाँ पे नीचे अगर आप कुछ एक काम के स्टैट देखें तो एक ये है आपके पास नेसर वर्सेस मैक्सवेल, जिसमें मैक्सवेल ने काफ़ी पिटाई करी नेसर की, बट एक बार अपना विकेट दिया। स्वेप्सन वर्सेस सैप गॉच है, जिसमें 13 बॉल में 10 रन देकर एक विकेट निकाला गॉच का। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है स्टिकेट और मैक्सवेल, I think यही सबसे इंपॉर्टेंट है। 13 बॉल में 16 रन देकर 3 विकेटें निकाली। तो यार देखिए स्टिकेट जो है ये मैक्सवेल के सामने कितना ज़्यादा अच्छा है और कार्टराइट के सामने भी स्टिकेट कितना बढ़िया है। तो स्टिकेट को क्यों ना हम ग्रैंड लीग में कैप्टन बना लें, ये चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। जब भी ऐसे आपको प्लेयर बैटल देखते हैं उनको नोट डाउन करिए और उनको ट्राई कीजिए। ये डेथ बॉलर भी है, कंप्लीट 4 ओवर भी करता है और अपनी टीम का सबसे बेस्ट बॉलर भी है, तभी तो ऐसे रिजल्ट ला के दे रहा है। तो मैक्सवेल को थोड़ी सी दिक्कतें पैदा कर सकता है स्टिकेट और कार्टराइट को भी, तो इन प्लेयर्स से थोड़ा सा आप देख के चलिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं हीट वर्सेस स्टार्स की, इनका क्या प्लेयर बैटल है। सबसे पहले Chris Lynn Adam Zampa, 77 ball 70 run 3 विकेटें। विकेटें देखिए बॉल्स के मुकाबले काफ़ी कम निकाली क्रिस लिन के खिलाफ जंपा ने, बट रन्स काफ़ी रोक रखे। देखिए एडम जंपा ने कितने रन्स रोके हैं, प्रति बॉल रन्स कम दिए इन्होंने, ठीक है, रनर बॉल से कम रन्स दिए हैं और 3 विकेटें हासिल की हैं। हालांकि विकेटें काफ़ी टाइम लगा इनको विकेटें हासिल करने में, क्योंकि अगर आप इसका वो निकालेंगे तो लगभग आएगा प्रति 22 बॉल कराने के बाद लिन का एक विकेट निकालते हैं एडम जंपा, यानी पूरी बॉलिंग करा देंगे तब जाके एक विकेट मिलने का चांस रहेगा। तो ये थोड़ा सा स्टैट गड़बड़ है, बट वही है कि रन्स बहुत रोके हैं, प्रेशर बहुत बनाया है। Chris Lynn versus Coulter Nile की बात करें, 39 बॉल में 87 रन। देखिए पेस के खिलाफ कितना बढ़िया खेलते हैं क्रिस लिन, यहाँ पे स्पिन के खिलाफ दबते हैं और पेस के खिलाफ अच्छा खेलते हैं, बट यहाँ भी 2 विकेटें दी हुई हैं नेथन कुल्टर नाइल को। रसल को देखिए 32 बॉल में 48 रन दिए, 2 विकेटें निकाली हैं। एक अच्छा यहाँ पे Tom Cooper Nathan Coulter Nile का स्टैट है, 22 बॉल में 29 रन देकर 3 विकेटें हैं। क्रिस लिन क्या सहमत है बट क्या सहमत नहीं है, तो यहाँ पे वही है कि स्पिन के सामने लिन को थोड़ी सी दिक्कतें होती हैं, ठीक है। तो 2 विकेटें निकाली थी, बट कोई भी और स्पिनर आएगा तो यहाँ पे दिक्कतें प्रोड्यूस करेगा क्रिस लिन के सामने। ये है Chris Lynn versus Hinchcliffe. Hinchcliffe भी स्पिन बॉलर है, 19 रन बनाए 15 बॉलों में, एक भी बार विकेट नहीं लिया। यहाँ पे रेनवर्ड और लिन का देखिए 14 बॉल में 31 रन है और 1 विकेट है। आप ये चीज़ तो नोटिस कर रहे होंगे, क्रिस लिन जब जब पेस के सामने आते हैं एक आध दो विकेट दे जाएं, बट रन बहुत बनाते हैं, ठीक है। लिन वर्सेस मैक्सवेल देखिए 14 बॉल में 18 रन और 2 विकेटें हैं। ये बहुत अच्छा प्लेयर बैटल है जो आपके काम आ सकता है, और लिन को परेशान करने के लिए मैक्सवेल शुरुआत से बॉलिंग कर सकते हैं, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टैट है। Sam Hazzett versus Adam Zampa, 14 ball में 24 रन है, 2 बार विकेट दिया है हैजेट ने जंपा को। जंपा वर्सेस ब्रायंट देखिए 14 बॉल में 18 रन 1 विकेट है। क्यास अहमद वर्सेस टॉम कूपर है, 14 बॉल में 17 रन 1 विकेट है। कुछ अगर इंपॉर्टेंट आप स्टैट देखें तो देखिए लिन वाला है, लिन वर्सेस मैक्सवेल, एक हैजेट वाला भी है, और एडम जंपा देखिए बहुत प्लेयर बैटल यहाँ पे बनाए हुए हैं। इसके बाद हम बात करते हैं दोनों टीमों के प्लेयर से क्या परफॉर्मेंस है। जो लोग चाहें इसका स्क्रीनशॉट लेना ले सकते हैं, आपके बहुत काम आएगा। चाहे तो वीडियो को पॉज करके देख लीजिए, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये हैं कुछ प्लेयर बैटल्स। नीचे चलते हैं, प्लेयर परफॉर्मेंस देखते हैं। स्टार्स की तरफ से क्लार्क और मैक्सवेल ओपन करेंगे। क्लार्क विकेट कीपिंग भी करते हैं तो आपको स्टंपिंग कैचेस से कुछ पॉइंट दे सकते हैं, प्लस बैट्समैन बहुत अच्छे हैं। इस मैच में कप्तानी वाइस कप्तानी के अच्छे ऑप्शन होंगे क्योंकि आपके पास ज़्यादा ऑप्शन अवेलेबल है नहीं। लास्ट टाइम जो 85 का रन जो है ये उन्होंने बनाया था, स्कोर जो बनाया था वो इसी टीम के खिलाफ बनाया था। ये देखिए अपोजिशन के खिलाफ 85 क्लार्क का जो लास्ट बेस्ट रिकॉर्ड है वो यहाँ पे दर्ज है। तो इस फिर से ये ऐसा कर सकते हैं इसी टीम के खिलाफ, तो क्लार्क बहुत इंपॉर्टेंट है। मैक्सवेल की बात करें तो आखिरी मैच में 16, 68 not out, 5-7 इस टाइप का परफॉर्मेंस चल रहा है। अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी 3 मैच में एक बार चले हैं। रिसेंटली देखिए उतनी बॉलिंग नहीं करा रहे, अपोजिशन टीम के लेफ्ट हैंडर्स के खिलाफ ये बॉलिंग करा सकते हैं। ये मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कौन कौन से लेफ्ट हैंडर्स हैं अपोजिशन टीम के खिलाफ, यानी कि ब्रिस्बेन हीट में कौन कौन से लेफ्ट हैंडर्स हैं। एक यहाँ पे हैं लेचन प्रेफर, एक है बेन डकेट, एक है सैम हैजेट। देखिए टॉप ऑर्डर में 3 लेफ्ट हैंडर्स हैं और ये तीनों में से अगर आप देखें तो डकेट और सैम हैजेट काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर होते हैं टीम के, तो बहुत हद तक चांस है कि 2 से 3 ओवर तक मैक्सवेल इनके सामने बॉलिंग करा सकते हैं। बट दिक्कत यह है कि एक दो मैच ऐसे निकल गए जिसमें लेफ्ट हैंडर्स के खिलाफ बॉलिंग करने आए ही नहीं मैक्सवेल, तो ये चीज़ें थोड़ा सा यहाँ पे देख लीजिएगा। चलते हैं वापस से हम स्टार्स की प्लेइंग 11 पे। तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे क्लार्क और मैक्सवेल की। मैक्सवेल आपके लिए बहुत अच्छे पिक होंगे, क्लार्क भी बहुत अच्छे पिक होंगे। वेबस्टर जो है ये थोड़ा सा बीच में आके गड़बड़ कर रहे हैं, नंबर 3 पे आ जाते, कभी ओपन करने आ जाते, बट इनसे आप ज़्यादा एक्सपेक्टेशन करिएगा मत। एक मैच में ज़रूर 63 लगा दिया, बट देखिए कंसिस्टेंसी उतनी नहीं है, तुरंत आके हिटिंग करने को देखते हैं। आखिरी 3 मैचेस भी जो अपोजिशन खिलाफ खेले हैं उसमें एक बार 50 लगाया, बाकी टाइम फ्लॉप हुए। तो ट्राई करना हो तो ग्रैंड लीग में करिए, स्मॉल लीग में बिल्कुल प्रेफर नहीं करूँगा। मार्कस स्टोइनिस का इस साल फॉर्म इतना अच्छा नहीं चल रहा, बट नाम बड़ा है, ट्राई तो करना बनता है। टीम में ले लीजिएगा क्योंकि नंबर 4 बैटिंग पोजीशन पर अगर ये आता है, भले ही ओपन ना करे, नंबर 4 पे आए तो भी इंपॉर्टेंट रहेगा। कार्टराइट तो हमेशा इंपॉर्टेंट है, हमेशा आपको बोलता हूँ। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड भी बहुत शानदार है। ये देखिए स्टोइनिस ने 3 मैच में 2 बार 0 पे आउट हुआ, एक बार 34 बनाए, और हिल्टन कार्टराइट आखिरी 3 मैच में 2 बार परफॉर्मेंस दी है। तो अगर ये 5 पे भी बैटिंग करने आता है कार्टराइट तो मेरे हिसाब से आपको लेना चाहिए, क्योंकि ये काफ़ी स्किल्ड प्लेयर है और इस टूर्नामेंट इसने अच्छी अच्छी परफॉर्मेंसेस दिए हैं। और इस वेन्यू पे भी लगभग 10 मैच के आसपास शायद खेले, उसमें भी कुछ एवरेज अच्छा है 28-29 के आसपास का, ठीक है। तो लेके चलिए, अच्छा प्लेयर है। कभी कभी बॉलिंग भी करता है बट अभी नहीं कर रहा है। कार्टराइट इंपॉर्टेंट रहेगा। वन से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मुझे है नहीं भाई, 20-25 की रेंज में रन्स बनाते हैं और कभी कभी उससे भी कम बनाते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड खराब है। हिंचक्लिफ थोड़ा बैटिंग में आपको सपोर्ट दे सकते हैं, प्लस ये ऑर्थोडॉक्स बॉलर से मैं चाइना में लिख दिया, ये ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, सो ये 2-3 ओवर के आसपास करा सकते हैं। ज़्यादा एक्सपेक्टेशन इनसे भी मत कीजिएगा, रिसेंट परफॉर्मेंस खराब है। अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी 3 मैच में एक ही विकेट मिला है। फिर आते हैं Sam Rainbird, Brodie Couch, Adam Zampa, Ahmad Daniyal, जिसमें डेथ ओवर्स में बॉलिंग ये 3 कर रहे हैं और कोई भी फिक्स नहीं है कौन सा बॉलर प्रॉपर डेथ में गेंदबाजी करेगा। अगर आप आखिरी के 4-5 ओवर देखें तो उसमें दानियाल के 2 ओवर रहे थे आखिरी मैच में, काउच का एक रहा था, रेनबर्ड का एक रहा था और जंपा का एक रहा था, यानी 2 ओवर यहाँ पे दानियाल को मिले थे। बट विकेटें किसने निकाल के दी? सैम रेनबर्ड ने। रिसेंट परफॉर्मेंस देखें तो लास्ट मैच में 2 विकेटें हैं, काउच को कोई विकेट नहीं है और दानियाल को 1 विकेट है, जंपा को भी कोई विकेट नहीं है। ये परफॉर्मेंसेज है, बट जंपा का इस वेन्यू पर रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। अब आप हेड टू हेड देखें तो आखिरी 3 मैच में सैम रेनबर्ड को एक बार 3 विकेटें मिली हैं, ब्राउडी काउच को अपने आखिरी हेड टू हेड मुकाबले में ही 3 विकेटें मिली थी, एडम जंपा को आखिरी 3 मैचेस में 2 बार सफलता मिली है और दानियाल ने कभी अपोजिशन को फ्लॉप फेस नहीं करा। मेरे हिसाब से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर यहाँ पे आपके लिए रहेगा, एक तो स्पिन बॉलर एडम जंपा रहेगा, एक ब्राउडी काउच रहेगा। फिर आप रेनबर्ड और दानियाल में से किसी एक को चाहें तो पिक कर सकते हैं अपने हिसाब से। इसके बाद हम नीचे चलते हैं बेंच पे। बेंच पे निक लर्किन है और सैम इलियट हैं, सियाद फ्रेडोनिन है, टॉम ओकोनल है, पैट्रिक रॉबे हैं, नेथन कुल्टरनाइल हैं, जेवियर क्रॉने हैं। अब इनमें से कोई अगर प्लेयर खेलता है तो उसके स्टैट देख लीजिएगा। जैसे कुल्टरनाइल के स्टैट काफ़ी बढ़िया हैं, खेले तो मे बी पॉसिबल शायद डेथ में बॉलिंग ना कराएं, बट बॉलर बहुत अच्छे हैं, लेना तो आपको चाहिए क्योंकि हेड टू हेड रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है। तो इनमें से कोई प्लेयर खेलता है तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा स्टैट्स पे, चाहे तो अभी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बाद में आपके ये काम आने वाले हैं, सीधी सी बात है। अब जल्दी से चलते हैं ब्रिस्बेन हीट की टीम पर। क्या प्लेइंग 11 हो सकती है? जिमी पियर्सन ओपन कर सकते हैं क्रिस लिन के साथ। पियर्सन का भले फॉर्म इतना अच्छा ना रहा हो, बट टीम में है, खेलना चाहिए, कप्तान है टीम के। 20 का बैटिंग एवरेज है इनका, आखिरी 5 मैच में कोई भी बड़ा स्कोर नहीं है, अपोजिशन के खिलाफ रिकॉर्ड नहीं है, बट वही है कि पिछले सीजन बहुत अच्छा खेले थे, तो वही है ट्राई कर सकते हैं, बट इनका फॉर्म साथ में नहीं है। लिन की बात करें तो इनका फॉर्म भी साथ नहीं है, 30 का बैटिंग एवरेज है, बट पिछले 6 मैच में एक ही बार चले हैं। हेड टू हेड में रिकॉर्ड इनका वाकई बहुत अच्छा है, ये देखिए। और अपोजिशन टीम के ना स्पिनर्स के खिलाफ दबते हैं और पेसर्स को काफ़ी पिटाई करते हैं, ठीक है। क्रिस लिन जो है जंपा के सामने थोड़े से साइलेंट रहेंगे, जैसे ही पेसर्स वगैरह आएंगे तो उनके खिलाफ जो है रन्स बनाना शुरू करेंगे, तो क्रिस लिन इंपॉर्टेंट रहेंगे।
फिर लेचन प्रेफर है, विकेट कीपर बैट्समैन है, अगर खेलेंगे जिमी पियर्सन तो may be possible, Lechan prefer ना खेलें या फिर खेलें तो विकेट कीपरिंग ना करें, ये भी पॉसिबल है। ऑप्शन काफ़ी है, देखिए हीट के पास भी मैं अभी आपको दिखाऊंगा कुछ ऑप्शंस अच्छे हैं, बट उनको कॉम्बिनेशन खुद से बनाना पड़ेगा। जब ये कॉम्बिनेशन बना देंगे, लाइनअप दे देंगे, उसके बाद हम देखेंगे हमारे पास क्या क्या बेस्ट ऑप्शन अवेलेबल है, फिर हम आपको टीम बना के देंगे। अभी फिलहाल तो वही मान के चलिए एक दो चेंजेस। लेचन प्रेफर अच्छा खेले, पिछले 2 मैच में 23 और 69 लगाया और विकेट कीपर भी अच्छे हैं। बेन डकेट की बात करें तो लेफ्टी बैट्समैन है, 30 का बैटिंग एवरेज, आखिरी 2 मैचेस से 24-78 लगाया, लास्ट टाइम 54 लगाया था। सैम हेजेट की बात करें तो आखिरी 3-4 मैच इनके उतने अच्छे नहीं गए, हेड टू हेड रिकॉर्ड भी डिसेंट है, बहुत अच्छा नहीं चल रहा है। फिर आते हैं जेवियर बार्लेट, थोड़ा आपको बैटिंग से बैकअप दे सकते हैं और बॉलिंग में परफॉर्मेंस अच्छा चल रहा है। आखिरी 5 मुकाबलों में देख सकते हैं लास्ट मैच में ही विकेटलेस गए, बाकी लगभग हर बार विकेट निकाला। हेड टू हेड में रिकॉर्ड देखे आखिरी 2 मैच में एक ही बार विकेट मिली है। Will Prestwidge भी आपको थोड़ा सा बैटिंग में बैकअप दे सकते हैं और डेथ ओवर्स में गेंदबाजी कर सकते हैं। अभी इनके मेन डेथ बॉलर जो है वो मार्क स्टिकेट आ चुके हैं, तो स्टिकेट प्रॉपर डेथ में गेंदबाजी करेंगे। इनको असिस्ट जो है वो जेवियर बार्लेट और will Prestwidge करेंगे। प्रेस्टविज का रिसेंट फॉर्म अच्छा चल रहा है, लास्ट 2 मैचेस से 2-2 विकेट निकाल के ले जा रहे हैं। इसके बाद स्वेप्सन है, right arm leg break bowler, Mujeeb नहीं है टीम में तो ये स्पिन डिपार्टमेंट को संभालेंगे और कुनमैन भी स्पिन डिपार्टमेंट को संभालेंगे। आखिरी 5 मुकाबलों में स्वेप्सन को 4 विकेटें मिली है, सॉरी 4 बार विकेटें मिली हैं और अपोजिशन टीम के खिलाफ 100% का रिकॉर्ड है। आखिरी 3 मैच में हर बार विकेट मिली है, लास्ट मैच में तो 3 विकेटें निकाली थी। इसके बाद आते हैं मैट कुनमैन, 13 इनिंग में 10 विकेटें हैं, रिसेंट परफॉर्मेंस डिसेंट है। अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी 3 मैच में 2 बार विकेटें हैं। लियाम गोथरे को भी हेड टू हेड में लास्ट मैच में 2 विकेटें मिली हुई हैं। अगर कोई और डेथ बॉलर ज़्यादा नहीं खेलते तब लियाम गोथरे को डेथ में बॉलिंग का मौका मिलेगा, बट जब मेन बॉलर खेलेंगे एम स्टिकेट तो फिर इनके साथ डेथ में बॉलिंग करने का मौका बार्लेट और प्रेस्टविज को ही मिलेगा। हो सकता है लियाम गोथरे आपको टीम में भी ना देखें, ये भी पॉसिबिलिटी है। इसके बाद आते हैं मार्क स्टिकेट, टीम के बेस्ट बॉलर, हमेशा बोल रहा हूँ ट्राई करते रहिए। प्लेयर बैटल इनके बहुत अच्छे हैं बड़े बड़े प्लेयर्स के खिलाफ, तो इनको तो आपको इवन फर्स्ट बॉलिंग में कप्तान वाइस कप्तान ग्रैंड लीग में बनाना चाहिए। हेड टू हेड में देखिए आखिरी 3 मैच में हर बार विकेट है और टोटल 3 मैच में 7 विकेट इनके नाम पे। अच्छे प्लेयर है, ट्राई कीजिए। बेंच में इनके पास क्या ऑप्शन है? नेथन मैक्सुनी का ऑप्शन है, मैक्स ब्रायंट का ऑप्शन है, टॉम कूपर का ऑप्शन है, फ़खर ज़मन है जो नहीं खेलेंगे, इनका अभी भी कंफर्म है, QLD border की वजह से नहीं खेलने वाले ये, भले स्क्वाड का हिस्सा है। जेम्स बाजली इनके पास एक काफ़ी बड़ी ऑलराउंडर है, टीम इनको खिला सकती है, नेसर को खिला सकती है। ये 2 प्लेयर मेरी नज़र में जिन पे टीम थोड़ा सा ध्यान दे सकती है, स्क्वाड में आए हैं ये लोग, तो इनको मेरे हिसाब से तो प्लेइंग 11 में खेलना चाहिए। बाकी प्लेयर्स के मुकाबले ये बहुत टैलेंटेड प्लेयर्स हैं दोनों के दोनों, और खेलते हैं तो फिर आप बाजली को टीम में प्रेफर कर सकते हैं और नेसर को भी कर सकते हैं, क्योंकि ये बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेते हैं। ठीक है, विल्डर मत खेल रहे, विल्डर का रिकॉर्ड अच्छा चल नहीं रहा अभी। डेथ ओवर्स की बात करें तो ब्रिस्बेन हीट की तरफ से, सॉरी यहाँ पे मैं लिखना भूल गया, सबसे पहले तो एम स्टिकेट आएंगे जो कि इनके मेन डेथ बॉलर हैं, ये आ जाएंगे। उसके बाद बार्लेट और प्रेस्टविच उनको असिस्ट करेंगे। इसके बाद मेलबोर्न स्टार्स से Ahmad Daniyal, Brodie Couch, Sam Rainbird, जिसमें इनके मेन डेथ गेंदबाज देखें तो वो ब्राउडी काउच है, बट इनको उतना मौका पिछले मैच में मिला नहीं। दानियाल को ज़्यादा मौका मिला था, रेनबर्ड को थोड़ा कम मिला, बट इन्होंने परफॉर्म करके दिखाया। टॉप पिक्स की बात करें तो स्टोइनिस अभी मेरे लिए टॉप पिक ही रहेंगे, भले ही परफॉर्म नहीं कर रहे। लिन का काफ़ी बढ़िया हेड टू हेड रिकॉर्ड है, ये अच्छे रहेंगे। मैक्सवेल अच्छा कर रहे हैं, कार्टराइट बढ़िया कर रहे हैं, स्टिकट अच्छा कर रहे हैं। ये कुछ प्लेयर्स हैं जिन पर आप फोकस कर सकते हैं। कप्तानी वाइस कप्तानी किसको दें, देखिए यहाँ पर मैं लिख तो काफ़ी ज़्यादा प्लेयर्स रहे हैं, 4 प्लेयर मैंने यहाँ पर लिख रखे हैं, बट इसमें मैं बोलूँ तो श्योर मैं किस पे हूँ, मैं श्योर हूँ ना, जिन पे मैं श्योर हूँ उनका मैंने नाम ही नहीं लिखा, अब मैं उनका नाम लिख देता हूँ। मैं माई पिक्स, ठीक है, ये मेरे सेफ पिक है, ध्यान दीजिएगा। ग्लेन मैक्सवेल, क्योंकि अपोजिशन टीम में टॉप 5 में 3 लेफ्ट हैंडर्स हैं, तो मुझे लगता है ये 2-3 ओवर बॉलिंग करेगा और बैटिंग बहुत अच्छी कर रहा है, तो ये मेरा पर्सनल, ठीक है, माई पिक्स, इसको ट्राई कीजिए कैप्टनसी के लिए। वाइस कैप्टनसी किसको दें, बहुत कंफ्यूज हो गए आप। जो क्लार्क, ये देखिए क्यों दे रहा हूँ जो क्लार्क को वाइस कैप्टनसी, क्योंकि ये विकेट कीपिंग से आपको पॉइंट दे सकता है। लास्ट मैच में भी एक आध स्टंपिंग करी थी, तो स्टंपिंग कैचेस से अगर आप एक स्टंपिंग एक कैच माने एक मैच में तो टोटल 20 पॉइंट तो आपके वहीं से हो जाते हैं। फिर उसके बाद आपको पता है कितने टैलेंटेड प्लेयर हैं, लास्ट टाइम 85 भी लगाया था, अगर 20-25 रन और बना देंगे तो हमारा काम हो जाएगा, 50-60 पॉइंट हमें मिल जाएंगे, तो थोड़ा सेफर ऑप्शन होगा क्लार्क। तो ये मेरे 2 पिक्स हैं जिनके साथ मैं एज अ कैप्टन वाइस captain जाऊंगा। बाकी लोग तो देखिए एडम जंपा भी ट्राई करेंगे, स्टोइनिस भी करेंगे, लिन भी करेंगे, बार्लेट को बैटिंग बॉलिंग दोनों की वजह से करेंगे ट्राई, बट मेरे ट्राई होंगे ग्लेन मैक्सवेल और जो क्लार्क, जो कि थोड़े से अलग है, बट वही है, Fantasy Xpress बोल रहा है तो यही होने चाहिए, ठीक है। अब देखते हैं क्या है यहाँ पे विजन 11 और Dream11 की टीम। सो गाइस सबसे पहले हम विजन 11 की टीम बना लेते हैं। अगर आपने विजन 11 पर रजिस्टर नहीं करा तो कर लीजिए, Refer Code FX लगा के साइन अप करेंगे तो 300 रुपये का बोनस आपके अकाउंट में आ जाएगा। और जो लोग यहाँ पे पहला डिपॉजिट करें थोड़ा सा बड़ा करें, क्योंकि पहले डिपॉजिट पे आपको विजन 11 दे रही है 100% का कैश बोनस। साथ ही साथ काफ़ी बढ़िया एप्लीकेशन है, ब्रांड एम्बेसडर इनके काफ़ी ज़्यादा हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। सो यहाँ से आपको समझ में आ जाएगा कि कितनी जेन्युइन ये एप्लीकेशन है और साथ ही साथ कितना बढ़िया इंटरफेस है। जब आप इसको चलाएंगे तो ये चीज़ भी आपको समझ में आ जाएगी। तो जल्दी से हम बना लेते हैं टीम। हमारी जो मैच है मेलबोर्न स्टार्स और ब्रिस्बेन हीट की, इसमें लीडर बोर्ड भी लगा हुआ है, तो लीडर बोर्ड जरूर खेला कीजिए, क्योंकि लीडर बोर्ड अगर आप खेलेंगे तो टूर्नामेंट के आखिरी में आप बड़े प्राइजेस भी जीतेंगे जो आपको विजन 11 एक्स्ट्रा दे रही है। तो जल्दी से देखते हैं क्या हमारी टीम। पर ध्यान रखिए जब भी साइन अप करें Refer Code FX लगा लें ताकि आपको 300 रुपये का बोनस मिल जाए, वरना आप मुझे बाद में मैसेज करते कि हमें बोनस नहीं मिला है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा Refer Code FX लगाना कंपलसरी है। सो गाइज ये रही मेरी टीम। कैप्टन है मेरे मैक्सवेल, वाइस कैप्टन है मेरे क्लार्क, जैसा कि मैंने आपको बताया था वीडियो में। डकेट को मैंने टीम में पिक करा है, कार्टराइट लिए हैं, स्टोइनिस लिए, क्रिस लिन लिए, Adam Zampa, Bartlett, Swepson, M Stickett और ब्राउडी काउच लिए। आप चाहे तो फर्स्ट बॉलिंग हो अगर स्टार्स की तो आप सैम रेनवर्ड या अहमद दानियाल को भी ट्राई कर सकते हैं। टैलेंटेड गेंदबाज तो ज़्यादा वो लोग नहीं है, बट वही है अपॉर्चुनिटी अच्छी खासी रहेगी, तो कोई भी उनमें से 1-2 विकेट लेके जा सकता है, ट्राई कर सकते हैं। मेरी फिलहाल के लिए यही टीम रहने वाली है। तो ये मेरी विजन 11 की टीम है। अब जल्दी से Dream11 की टीम दिखा देता हूँ।
सो गाइज मेरा अभी Dream11 open नहीं हो रहा है, मे बी कुछ प्रॉब्लम होगी, बट टीम आप वही लगा लीजिएगा विजन 11 वाली। चाहे तो आप थोड़ा सा पीछे रिवाइंड करके देख सकते हैं, विजन 11 टीम ही आप सेम Dream11 पे यूज़ करेंगे तो बेटर आपके लिए रहेगा। बाकी मैं यही आपको बोलूँगा कि Dream11 पे ज़्यादा कॉम्पिटिशन होता है तो आप कोशिश कीजिए कि विजन 11 पे आप ट्राई करें, बाकी आपकी मर्जी, एक बार खेल के देखिए, जो आपको बेस्ट लगे वहाँ खेलिए। तो गाइज वीडियो करते खत्म। वीडियो पसंद है तो उसको एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो देखते रहिए, लाइक्स करते रहिए, क्योंकि अगर आप हमें मोटिवेट करते रहेंगे तो सीधी सी बात है हम भी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपके लिए बनाएंगे, क्वालिटी कंटेंट लाएंगे। और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ, जो वीडियोस मैं बना रहा हूँ, जिस कंटेंट के साथ मैं बना रहा हूँ, वो आपको और कहीं नहीं मिलेगा। तो वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और हो सके तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आप तक जल्दी से पहुंच जाए। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।